भक्तों, यदि आप वशीकरण कर करके थक चुके हैं और सफलता नहीं मिली है तो आज हम आपके लिए बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली चंद्र मोहिनी तंत्र, जी हाँ, चंद्र मोहिनी तंत्र के बारे में आज हम आपको बताएंगे। यह बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। इससे आप किसी भी स्त्री पुरुष, किसी भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, पति पत्नी या किसी का भी आसानी से वशीकरण कर सकते हैं और उस इंसान को अपने करीब ला सकते हैं। उस इंसान से अपनी इच्छा अनुसार कार्य करवा सकते हैं। यह प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। जिसने भी यह टोटका किया है उसमें से सभी का काम हुआ है। आप भी इसे जरूर करके देखें, आपका भी काम 100% होगा। और इस टोटके को करने के लिए आपको ना ही बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की आवश्यकता है, ना ही आपको किसी तांत्रिक, ना ही किसी बाबा के पास जाने की आवश्यकता है। रसिया के लोग सबसे ज़्यादा इसी प्रकार से वशीकरण करते हैं। चलिए अब मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूं कि कैसे और किस प्रकार से आपको इसको करना है। इसको करने के लिए आपको 7 साबुत फूल वाली लौंग की आवश्यकता होगी और रात्रि के समय आपको यह टोटका करना है। आपको क्या करना है, 7 साबुत लौंग को लेकर रात्रि में अपनी छत के ऊपर जाना है और आपको जिसका भी आप वशीकरण करना चाहते हैं उस स्त्री या पुरुष का मन में और दिमाग में उसका चेहरा बसा लेना है और आपको चंद्रमा की ओर देखते हुए एक मंत्र हम बताएंगे, उस मंत्र का आपको उच्चारण करना है। आपको क्या करना है, एक लौंग लेनी है और लौंग के ऊपर उस मंत्र को बोल देना है और फूंक मार करके, लौंग पे फूंक मार करके आपको उस स्त्री का मन में ध्यान करते हुए उस लौंग को चंद्रमा की ओर फेंक देना है। ऐसा आपको 7 बार करना है। ठीक है, आपको 7 बार करना है। मंत्र हम आपको बता रहे हैं। मंत्र है ओम श्रीम चंद्र मोहिनी अमुकम मम वश्यम करु करु। आपको इस प्रकार से बोलना है, ओम श्रीम चंद्र मोहिनी अमुकम मम वश्यम करु करु। अमुकम के स्थान पर उस स्त्री या पुरुष के नाम का आपको उच्चारण करना है।
ठीक है, आपको सात बार यह काम करना है और सात दिनों तक लगातार आपको यह कार्य करना है। सात दिन के बाद आठवें दिन आप देखेंगे उस स्त्री पुरुष पर बड़ा ही भयंकर वशीकरण हो जाएगा। वह एक पल भी आपके बिना रह नहीं पाएगी, आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी, आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगी। यह रशियन तंत्र है, चंद्र मोहिनी तंत्र। तो आपसे हाथ जोड़ करके विनती है कि गलत प्रयोग इसका बिल्कुल न करें। यदि आप गलत प्रयोग करते हैं, अपने किसी स्वार्थ के लिए करते हैं, तो इसका अंजाम आप खुद भुगतेंगे।